वृत्त का चाप, आर्क ऑफ अ circle. वृत्त की परिधि पर कोई दो बिंदु ए और बी हों तो वृत्त दो भागों में बट जाता है। आकृति आठ, नौ और दस। इनमें वृत्त का एक भाग छोटा तथा एक भाग बड़ा है। वृत्त के छोटे भाग को लघु चाप, चाप ए एम बी, आकृति आठ तथा बड़े भाग को दीर्घ चाप, चाप ए एन बी, आकृति नौ कहते हैं। पुनः आकृति आठ में यदि हम मान लें कि कोई बिंदु ए से वृत्ताकार पथ पर गति करता हुआ बिंदु ए पर वापस पहुंच जाए तो बिंदु के द्वारा तय की गई पथ की लंबाई वृत्त की परिधि कहलाती है। एक वृत्त के अनुदिश एक बार चलने में तय की गई दूरी उसका परिमाप होता है, जिसे सामान्यतः परिधि कहा जाता है। वृत्तखंड, सेगमेंट ऑफ अ circle. किसी वृत्त पर एक जीवा ए बी खींचिए। क्या आप बता सकते हैं कि जीवा वृत्त के अंतःभाग को कितने भागों में विभाजित करती है? आकृति ग्यारह। आप देख सकते हैं कि जीवा वृत्त के अंतःभाग को दो भागों में विभाजित करती है। जीवा तथा चाप के मध्य क्षेत्र को वृत्तखंड कहते हैं। जीवा तथा लघु चाप के मध्य क्षेत्र को लघु वृत्तखंड तथा जीवा और दीर्घ चाप के मध्य क्षेत्र को दीर्घ वृत्तखंड कहते हैं। करके देखें। कागज पर एक वृत्त खींचिए तथा अलग-अलग माप की जीवा खींचकर जीवा की लंबाई तथा संगत लघु वृत्तखंड में संबंध ढूंढिए। हम देख सकते हैं कि जीवा की लंबाई कम होगी तो लघु वृत्तखंड का क्षेत्र भी कम होगा। सोचें एवं चर्चा करें। पहला, एक वृत्त की त्रिज्या 6 सेंटीमीटर है। वृत्त की जीवाओं की लंबाइयां क्रमशः 4 सेंटीमीटर, 6 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर व 8 सेंटीमीटर हैं। इन जीवाओं के संगत दीर्घवृत्तखंड को छोटे से बड़े क्रम में लिखिए। दूसरा, उपरोक्त 6 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त में जब जीवा 12 सेंटीमीटर की हो तो दीर्घवृत्तखंड और लघु वृत्तखंड में क्या संबंध देखते हैं? त्रिज्यखंड, सेक्टर। एक वृत्त पर दो बिंदु ए और बी लीजिए। देखिए आकृति 12। चाप ए बी के सिरों को वृत्त के केंद्र ओ से मिलाइए। केंद्र को चाप ए बी के सिरों से मिलाने वाली त्रिज्याओं एवं चाप के बीच के क्षेत्र को त्रिज्यखंड कहते हैं। वृत्तखंड की तरह आप पाते हैं कि लघु चाप तथा त्रिज्याओं से घिरा क्षेत्र लघु त्रिज्यखंड और दीर्घ चाप तथा त्रिज्याओं से घिरा क्षेत्र दीर्घ त्रिज्यखंड होता है। ओ ए पी बी लघु त्रिज्यखंड है और ओ ए क्यू बी दीर्घ त्रिज्यखंड है।
करके देखें। दी गई आकृति में त्रिज्या, जीवा, व्यास, चाप, त्रिज्यखंड, वृत्तखंड की पहचान कर दी गई तालिका में लिखें।
चलो बच्चों, वृत्त पर हमने जो दो बिंदु ए बी लिए थे, फिर से उन्हीं पर बात करते हैं। इन दो बिंदुओं ने वृत्त के भाग को दो भागों में बांट दिया है। प्रत्येक भाग चाप कहलाता है। ये ए बी भाग जो है, ये छोटा है, इसलिए इसे लघु चाप कहते हैं। और ये जो आपको बी ए भाग दिखाई दे रहा है, ये बड़ा भाग है, इसलिए इसे दीर्घ चाप कहते हैं। चलिए ए को बी से मिला देते हैं, तो हमें क्या मिला? फिर से ए बी जीवा। इस जीवा ने वृत्त के अंतः भाग को दो भागों में बांट दिया। प्रत्येक भाग वृत्तखंड कहलाता है। ये जो ए बी जीवा है और ए बी चाप है, इससे घिरा हुआ ये जो आप पीले रंग का क्षेत्र देख रहे हैं, ये लघु वृत्तखंड कहलाता है। और ये जो बी ए चाप और ए बी जीवा से घिरा हुआ हरे रंग का क्षेत्र आप देख रहे हैं, ये दीर्घ वृत्तखंड कहलाता है। चलिए बच्चों, अब हम वृत्त के त्रिज्याखंड पे बात करते हैं। इसके लिए फिर से एक वृत्त ले लेते हैं। वृत्त का केंद्र ओ, उसकी त्रिज्या ले ली हमने ओ ए और हमने बनाया एक वृत्त। इस वृत्त की परिधि पर हम दो बिंदु ले लेते हैं, x और y। इन दोनों बिंदुओं को वृत्त के केंद्र O से मिला देते हैं। ये OX और OY क्या है? वृत्त की त्रिज्याएं हैं। वृत्त की ये दो त्रिज्याएं और ये जो XY चाप आप देख रहे हैं, इनके द्वारा ये जो घिरा क्षेत्र है, यही त्रिज्याखंड कहलाता है। वृत्त पर हमने ये जो दो त्रिज्याएं बनाई हैं, इन्होंने वृत्त को दो भागों में विभक्त कर दिया है। एक भाग ये है और दूसरा ये। क्योंकि ये भाग छोटा है तो इसे हम लघु त्रिज्याखंड कह सकते हैं और ये भाग बड़ा है तो इसे हम दीर्घ त्रिज्याखंड कहेंगे। बच्चों, हमने अभी वृत्तखंड और त्रिज्याखंड पे बात की। क्या आपने इनमें कोई अंतर पाया? ध्यान रखें कि जब हम वृत्तखंड की बात करते हैं तो वृत्त पर कोई भी जीवा खींचने पर वह जीवा उसे दो भागों में बांट देती है। इनका प्रत्येक भाग जो है वो वृत्त का खंड कहलाता है। वृत्तखंड के नाम से जानते हैं हम उन्हें। परंतु जब हम त्रिज्यखंड की बात करते हैं तो किसी वृत्त की दो त्रिज्याएं उस वृत्त को पुनः दो भागों में विभाजित करती है। ऐसे बनने वाले दो जो भाग हैं उन्हें हम त्रिज्यखंड के नाम से जानते हैं।